Hello students, welcome to my YouTube channel. Finally आप लोगों ने कल अपना रिज़ल्ट देख लिया होगा और आप सब जानते हैं दसवीं बोर्ड में सब पास हो चुके हैं। इस बार रीटोटरिंग रीवेल कुछ नहीं होने वाला है। 97 परसेंट स्टूडेंट को फर्स्ट डिवीज़न मार्क्स मिले हैं। So congratulations to all the students जिन्हें इतने अच्छे अच्छे परसेंटेज मिले हैं। देखिए, यहाँ पे आप सब जानते हैं कि इस बार रीटोटलिंग रीवेल ना ही कोई मेरिट लिस्ट कुछ भी नहीं आने वाली है। चलिए कोई बात नहीं, हमारे पास दसवीं का रिज़ल्ट आ चुका है, बहुत जल्दी आपको मार्कशीट भी मिलेगी। अब बात करते हैं दसवीं का जो आपका रिज़ल्ट आया है उसके बाद आप उस रिज़ल्ट का क्या कर सकते हैं। देखिए, ये जो वीडियो है दसवीं का रिज़ल्ट आने के बाद, ये शायद आपको नहीं पता होगा और आपको बहुत ही कम ऐसे लोग होंगे जो आपको इस बारे में कोई आगे बताएगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं, बताना चाहती हूँ कि आप टेंथ पास है तो आप बहुत से कोर्सेज़ कर सकते हैं। सबसे पहला तो आप आईटीआई कर सकते हैं। चाहे आपने टेंथ में आप इलेवेंथ चले गए हैं, आपने बायोलॉजी और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट ले लिया है, लेकिन आपने टेंथ में साइंस नाम का सब्जेक्ट पढ़ा है, ना ही बायोलॉजी कोई स्पेशल नहीं था आपका, तो आप आईटीआई कोर्स में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कोर्स होते हैं, वो हर किसी के लिए होते हैं, आप उस कोर्स को कर सकते हैं। उसके लिए आठवीं, दसवीं, बारहवीं ये पास होना ज़रूरी है, जो एक से दो साल का कोर्स रहता है। दूसरी बात, अगर आपने ग्यारहवीं में मैथमेटिक्स लिया है तो आप आगे चल के पॉलीटेक्निक कोर्स कर सकते हैं। ये पॉलीटेक्निक कोर्स का जो फॉर्म है ये अगले महीने जून में ही आने को है। इस कोर्स को भी आप कर सकते हैं। और छत्तीसगढ़ में सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट पॉलीटेक्निक कॉलेजेस ही हैं, तो आप पॉलीटेक्निक कॉलेजेस से कर सकते हैं कोर्सेस। फ़ीस भी बहुत ही मिनिमम होती है और हर डिस्ट्रिक्ट में पॉलीटेक्निक कॉलेजेस हैं, तो जो मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स हैं वो पॉलीटेक्निक कोर्स भी कर सकते हैं। ये दो कोर्स हुए जो आप दसवीं के बाद भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं, अगर आप ये कोर्स कर रहे हैं तो आप इलेवेंथ ट्वेल्थ प्राइवेट भी दे सकते हैं, या फिर आप आज की डेट में आप सब जानते हैं छत्तीसगढ़ में वर्चुअल स्कूल खुल चुका है, जिसका प्रोसेस बहुत जल्दी स्टार्ट होगा जून में। अब एक और बात बताना चाहूँगी कि जो बच्चे ये सोचते हैं कि वो दसवीं बारहवीं ग्रेजुएशन करने के बाद वो अपना आगे चल के गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन करेंगे तो मैं उन्हें बताना चाहूँगी कि कुछ एग्ज़ाम्स ऐसे होते हैं जिसमें दसवीं पास मांगा जाता है। तो जब आप दसवीं पास हो चुके हैं तो आप एक फॉर्म को बहुत ज़्यादा मतलब कुछ कुछ फॉर्म्स ऐसे हैं जो आप भर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देना चाहूँगी, रेलवे ग्रुप डी का फॉर्म आप भर सकते हैं, एसएससी एमटीएस का फॉर्म आप भर सकते हैं, एसएससी जीडी कांस्टेबल का आप फॉर्म भर सकते हैं। ऐसी ही कुछ फॉर्म हैं जो अभी अगले महीने आने को है, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी आप इस फॉर्म को भरिए और जब आप भरेंगे तो आपको ये चीज़ पता चलेगी कि आपने जब इस फॉर्म को भर लिया है तो आपको सिर्फ और सिर्फ अभी ऐसा नहीं है कि आपको जॉब लगानी है, आपको पहले देखना है कि उस फॉर्म का एग्ज़ाम में क्वेश्चन कैसे आता है। आपने जो पढ़ रखा है नौवीं दसवीं में वैसी ही बेसिक क्वेश्चंस उसमें आते हैं। फिर आप आगे चल के ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपको अगर गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करनी है तो आपको किस फील्ड में जाना है और आपको कैसे प्रिपरेशन करनी है, पेपर कैसा आता है। तो ये है दसवीं के रिज़ल्ट आने के बाद आप इस रिज़ल्ट का कहाँ कहाँ प्रयोग कर सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग ये आप लोगों को अभी से जानना ज़रूरी है, क्योंकि आगे चल के आपको ये इन्फॉर्मेशन कब पता चलेगी, जब आप अपना ग्रेजुएशन कॉलेज कंप्लीट कर चुके होंगे उसके बाद ही। तो आज से ही आप इस इन्फॉर्मेशन को अपने साथ जोड़िए, जानिए और ऐसे वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें अगर आपको पसंद आया होगा तो, और ऐसे अपडेट्स हम आपको आगे अब ज़रूर देते रहेंगे और आपको बताएंगे कि आगे आपको क्या-क्या चीज़ें करनी हैं जो आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। तो ज़रूर ज़रूर इस वीडियो को बहुत ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। Thank you so much for watching this video और मैं उम्मीद करती हूँ आपको समझ आया होगा ये वीडियो और आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा।